नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Solution Abhishek YouTube चैनल में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में भारत के प्रमुख पर्वत श्रेणियों से related top 30 plus MCQ question fully detail से इस वीडियो में कवर करेंगे। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो यहाँ से आपको जरूर दो से तीन क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिएगा। इस वीडियो में thirty plus question fully detail से कवर करेंगे, तो आपको स्कोर भी बताना है कि आप लोगों ने थर्टी फाइव में से कितना स्कोर किया है। और इसका जो PDF है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर वन जो है, भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये माउंट केटू है, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। जम्मू और कश्मीर में स्थित माउंट केटू, जिसे गाडविन ऑस्टिन के नाम से भी जाना जाता है, यह भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर जो है माउंट एवरेस्ट है, और माउंट केटू जो है विश्व का दूसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। और कंचनजंगा जो है, जो कि सिक्किम राज्य में है, ये विश्व का तीसरा सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। इसमें जो पूछा था, ये पूछा था भारत का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर, तो ये है माउंट केटू। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर टू जो है, नंदा देवी पर्वत भारत के किस राज्य में स्थित है? तो नंदा देवी पर्वत जो है भारत के उत्तराखंड राज्य में स्थित है, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नंदा देवी पर्वत भारत की तीसरी सर्वोच्च चोटी है। भारत की सबसे ऊंची चोटी जो है माउंट केटू है, और दूसरी सबसे ऊंची चोटी जो है कंचनजंगा है। और नंदा देवी जो शिखर है ये उत्तराखंड राज्य के चमोली में स्थित है। तो उत्तराखंड की जो चमोली जगह है यहाँ पर स्थित है नंदा देवी पर्वत शिखर, तो ये आप याद रखें, ये उत्तराखंड राज्य में स्थित है। और नंदा देवी जो है ये भारत का तीसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर है, और पहला पर्वत पर्वत शिखर जो है भारत का ये माउंट केटू है, और दूसरा सबसे ऊंची चोटी जो है भारत की ये कंचनजंगा है, जो कि सिक्किम राज्य में स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर थर्ड जो है, भारत में हिमालय की सर्वोच्च चोटी कौन सी है? तो भारत में हिमालय की सर्वोच्च चोटी जो है ये कंचनजंगा है, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कंचनजंगा भारत की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, जिसकी जो कुल ऊंचाई है आठ हज़ार पाँच सौ छियासी मीटर या फिर अट्ठाईस हज़ार एक सौ उनहत्तर फीट की ऊंचाई के साथ दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। अगर बात की जाए यह सिक्किम में हिमालय पर्वतमाला में भारत और नेपाल की सीमा पर स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर जो है, निम्नलिखित में से कौन सी पर्वत श्रेणी नवीनतम है? तो इसमें आपको निम्न में से जो है इन चार ऑप्शन में जो दिया है इसमें आपको पर्वत श्रेणी नवीनतम बतानी है जो सबसे नई है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा हिमालय पर्वत। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। हिमालय पर्वत जो है सात देशों की सीमाओं में फैला है। ये जो सात देश हैं पाकिस्तान, अफगानिस्तान, भारत, नेपाल, भूटान, चीन और म्यांमार, ये जो है सात देशों में हिमालय पर्वत फैला हुआ है। विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये माउंट एवरेस्ट हिमालय का ही एक शिखर है, तो ये भी आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फाइव, काराकोरम पर्वत श्रेणी का प्राचीन नाम क्या था? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा काराकोरम पर्वत श्रेणी का प्राचीन नाम जो है ये कृष्णागिरी है। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। काराकोरम एक विशाल पर्वत श्रृंखला है जिसका विस्तार पाकिस्तान, भारत और चीन के क्रमशः गिलगित बल्तिस्तान, लद्दाख और शिनजियांग क्षेत्रों तक है। यह एशिया का विशाल पर्वतमालाओं में से एक है। यह हिमालय पर्वतमाला का एक हिस्सा है। काराकोरम किर्गिज भाषा का शब्द है जिसका मतलब जो होता है काली भुरभुरी मिट्टी। पुराणों में इस पर्वतमाला का संस्कृत नाम जो है कृष्णागिरी, जिसको काला पहाड़ दिया गया है। और काराकोरम पर्वत श्रेणी का जो प्राचीन नाम है ये कृष्णागिरी है, तो ये आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है, सतलज और काली नदी के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक भाग स्थित है? सो सतलज और काली नदी के बीच जो है हिमालय का कौन सा प्रादेशिक भाग है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये है कुमायूं हिमालय। तो कुमायूं हिमालय जो है हिमालय पर्वत श्रृंखला के चार क्षैतिज विभाजनों में से एक है। सतलज नदी से काली नदी के बीच फैली लगभग 320 किलोमीटर लंबी हिमालय श्रृंखला को ही कुमायूं हिमालय कहा जाता है। उत्तराखंड तथा हिमाचल प्रदेश में स्थित इस पर्वत श्रृंखला के पूर्व में नेपाल हिमालय और पश्चिम में कश्मीर हिमालय स्थित है। तो ये आप जो हम डिटेल से आपको बता रहे हैं ये भी आप लोग ध्यान से देखिए, क्योंकि यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकते हैं कि कुमायूं हिमालय के जो है पूर्व में कौन सा हिमालय है, तो ये नेपाल हिमालय है और पश्चिम में जो है ये कश्मीर हिमालय है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेवन, तीस्ता और काली नदी के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक भाग स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। तीस्ता नदी और काली नदी के बीच जो है हिमालय का नेपाल हिमालय स्थित है, तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए तीस्ता नदी एक ट्रांस हिमालय नदी है और नेपाल हिमालय जो है हिमालय पर्वत श्रृंखला के चार क्षैतिज विभाजनों में से एक है। काली नदी से तीस्ता नदी के बीच फैली लगभग 800 किलोमीटर लंबी हिमालय श्रृंखला को ही नेपाल हिमालय कहा जाता है। नेपाल, तिब्बत तथा सिक्किम में स्थित इस पर्वत श्रृंखला के पूर्व में असम हिमालय और पश्चिम में कुमायूं हिमालय स्थित हैं। तो ये आप याद रखिए, तीस्ता और काली नदी के बीच हिमालय का कौन सा प्रादेशिक भाग है? तो ये है नेपाल हिमालय। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट जो है, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा सागर माथा। तो सागर माथा के नाम से माउंट एवरेस्ट को नेपाल में जाना जाता है। अगर बात की जाए माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है और चीन में जो है चोमोलुंगमा कहते हैं। चीन में माउंट एवरेस्ट को चोमोलुंगमा कहते हैं, ये आप याद रखिए। और माउंट एवरेस्ट को संस्कृत भाषा में देवगिरी कहा जाता है, तो ये भी आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे द्वारा विश्व की सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट पर सबसे पहले किस वर्ष विजय हासिल की थी? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देश और दुनिया में जो 29 मई का दिन इतिहास में काफ़ी अहम है। 29 मई जो है, 29 मई उन्नीस सौ तिरपन सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर दुनिया की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट पर दो लोगों ने फतेह किया था। दो लोग जो हैं एडमंड हिलेरी और तेंजिंग नोर्गे हैं, जिन्होंने जो है 29 मई उन्नीस सौ तिरपन को सुबह ग्यारह बजकर तीस मिनट पर जो है दुनिया की सबसे ऊंची माउंट एवरेस्ट जो चोटी है इस पर जो है फतेह किया था। तो ये आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन, नंदा देवी चोटी किस हिमालय का भाग है? तो नंदा देवी चोटी जो है ये कुमायूं हिमालय का भाग है। अगर बात की जाए कुमायूं हिमालय की तो हिमालय पर्वत श्रृंखला के चार क्षैतिज विभाजनों में से एक है। सतलज से काली नदी के बीच फैली लगभग 320 किलोमीटर लंबी हिमालय श्रृंखला को ही कुमायूं हिमालय कहा जाता है। उत्तराखंड तथा हिमाचल प्रदेश में स्थित इस पर्वत श्रृंखला के पूर्व में नेपाल हिमालय तथा पश्चिम में कश्मीर हिमालय स्थित है। और नंदा देवी चोटी जो है ये कुमायूं हिमालय का भाग है, इसको आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन जो है, हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकान योमा कहाँ स्थित है? तो अराकान योमा जो है ये म्यांमार देश में स्थित है। तो इसका जो है सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए अराकान योमा की, अराकान योमा जो है जिसे अराकान पर्वतमाला या फिर रखाइन पर्वतमाला भी कहते हैं, पश्चिमी बर्मा की एक पर्वतमाला है ये, जो उस देश की भारत से सीमा निर्धारित करती है। तो हिमालय पर्वत की एक श्रेणी अराकानयोमा कहाँ स्थित है? तो ये म्यांमार देश में स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर जो ट्वेल्व है, उत्तराखंड राज्य का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो उत्तराखंड राज्य का आपको सर्वोच्च पर्वत शिखर बताना है, तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा उत्तराखंड राज्य का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये नंदा देवी है। तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नंदा देवी पर्वत जो है भारत की तीसरी सर्वोच्च चोटी है। इसे इससे ऊंची व देश की सर्वोच्च चोटी जो है माउंट केटू है और भारत की दूसरी सर्वोच्च चोटी जो है ये कंचनजंगा है और तीसरी सर्वोच्च चोटी जो है ये नंदा देवी पर्वत है। तो ये आप याद रखिए। विश्व की सर्वोच्च जो पर्वत है शिखर ये माउंट एवरेस्ट है और विश्व की जो दूसरी सर्वोच्च पर्वत शिखर है ये माउंट केटू है। अगर बात की जाए तीसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है विश्व का ये है कंचनजंगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो इसमें जो है निम्नलिखित में से भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर पूछा है, तो यहाँ पे इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा कंचनजंगा। इसमें भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर पूछा है तो यहाँ पे जो है माउंट केटू ऑप्शन में नहीं दिया है। अगर ऑप्शन में दिया होता तो उसको मैं सही कर सकता था, लेकिन ऑप्शन में नहीं दिया है तो इस वजह से हमारा कंचनजंगा हमारा करेक्ट हो जाएगा। भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट केटू है और दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है कंचनजंगा है। अगर ऑप्शन में माउंट केटू नहीं दिया था तो आप इसको सही करेंगे, अगर ये भी ऑप्शन में नहीं दिया था तो आप इसको नंदा देवी को सही करेंगे। तो ये आप सीक्वेंस याद रखिएगा। और विश्व का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है माउंट एवरेस्ट है और दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है विश्व का ये माउंट केटू है और तीसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है विश्व का ये है कंचनजंगा। तो ये आप याद रखिए सीक्वेंस। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, कुल्लू घाटी किन निम्नलिखित पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित है? तो कुल्लू घाटी आपको जो बताना है निम्नलिखित किस किन पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है। तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। धौलाधर और पीर पंजाल जो पर्वत श्रेणियां हैं इनके बीच जो है ये कुल्लू घाटी स्थित है। अगर बात की जाए कुल्लू घाटी भारत के हिमाचल प्रदेश राज्य में स्थित एक हिमालय की घाटी है। अगर बात की जाए ब्यास नदी इसमें मनाली से आगे बहती है। यह घाटी अपने मंदिरों और चीड़ व देवदार से ढके ऊंचे पहाड़ों और सेब के बागान के लिए जानी जाती है। कुल्लू घाटी पीर पंजाल पर्वतमाला और मध्य हिमालय व महान हिमालय के बीच सटी हुई है। तो इसको आप याद रखिए। कुल्लू घाटी जो है निम्न में से निम्नलिखित पर्वतों के बीच स्थित है। तो ये धौलाधार और पीर पंजाल पर्वत श्रेणियों के बीच जो है ये कुल्लू घाटी स्थित है।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15 जो है, हिमालय का दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर कंचनजंगा भारत के किस राज्य में स्थित है? तो हिमालय का दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर जो कंचनजंगा है ये भारत के सिक्किम राज्य में स्थित है। तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट है और दूसरा सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है कंचनजंगा है। और माउंट केटू जिसको गाडविन ऑस्टिन के नाम से जाना जाता है, तो माउंट केटू जो है विश्व की दूसरी सर्वोच्च पर्वत शिखर है। यह कश्मीर के काराकोरम पर्वतमाला में स्थित होने के कारण केटू नाम से जाना जाता है। तो ये जो है माउंट केटू जो पर्वतमाला है, जो पर्वत शिखर है, ये जो है काराकोरम पर्वतमाला का स्थित है। काराकोरम पर्वतमाला का जो एक पार्ट है ये माउंट केटू है और हिमालय का पार्ट जो है ये माउंट एवरेस्ट है और कंचनजंगा है। तो ये आप याद रखिएगा। जो काराकोरम पर्वत श्रृंखला है, काराकोरम पर्वत श्रृंखला का जो एक शिखर है ये माउंट केटू है, जबकि हिमालय का जो जो माउंट जो शिखर है पर सर्वोच्च शिखर ये है माउंट एवरेस्ट और कंचनजंगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 जो है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत शिखर कौन सी है? तो सबसे प्राचीन पर्वत शिखर जो है ये अरावली पर्वत है सबसे प्राचीन। तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अरावली भारत के पश्चिमी भाग राजस्थान में स्थित एक पर्वतमाला है जिसे राजस्थान में आड़ावाला पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। भारत की भौगोलिक संरचना में अरावली प्राचीनतम पर्वत श्रेणी में है जो गोंडवाना लैंड का अस्तित्व है। यह संसार की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है जो राजस्थान को उत्तर से दक्षिण दो भागों में बांटती है। अरावली पर्वत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये सिरोही जिले में स्थित गुरु शिखर है। तो गुरु शिखर आप याद रखिएगा। अरावली पर्वत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये गुरु शिखर है, उच्चतम बिंदु, तो इसको आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17 जो है, प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो प्रायद्वीपीय भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है, जो प्रायद्वीपीय भाग होता है ये क्या होता है? जो तीन तरफ से पानी से घिरा होता है। जो भारत का जो तीन तरफ से पानी से घिरा है इसको कहते हैं प्रायद्वीपीय भारत। तो ये आप याद रखें। तो प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अनाईमुड़ी। तो अनाईमुड़ी जो पर्वत है ये प्रायद्वीपीय भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगर बात की जाए समुद्र तल से जो है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की ऊंचाई वाले केरल में अनाईमुड़ी चोटी प्रायद्वीपीय भारत का सबसे ऊंची चोटी है।
नीलगिरी पर्वत श्रृंखला का कुछ हिस्सा तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल में भी आता है। यहाँ की सबसे ऊंची जो चोटी है ये डोडा बेटा है, तो इसको आप याद रखिए। नीलगिरी पर्वत श्रृंखला जो है ये तमिलनाडु, कर्नाटक और केरल में इसमें जो है नीलगिरी का हिस्सा है। अगर बात की जाए नीलगिरी पर्वत श्रृंखला का सबसे ऊंचा जो पॉइंट है ये डोडा बेटा है, तो इसको आप याद रखिएगा। अगर बात की जाए प्रायद्वीपीय भारत की सर्वोच्च पर्वत शिखर, तो ये अनाईमुडी पर्वत शिखर है, तो इसको आप याद रखें। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 18, कार्डिमम पहाड़ी या फिर इलायची पहाड़ी भारत के किस राज्य में स्थित है? तो कार्डिमम पहाड़ी या फिर इलायची पहाड़ी जो है भारत के केरल राज्य में स्थित है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। कार्डिमम पहाड़ियाँ भारत के पश्चिमी घाट की पर्वतमाला की पहाड़ियाँ हैं। कार्डिमम का हिंदी में जो अर्थ होता है ये इलायची होता है। भारत की भौगोलिक दृष्टिकोण से यह दक्षिण भारत की एक पहाड़ी है जो अन्नामलाई नीलगिरी की पहाड़ी के दक्षिण में स्थित पहाड़ियों के दक्षिण में स्थित कार्डिमम या फिर इलायची की पहाड़ियाँ में इलायची बहुत होती है। यही कारण है कि इन्हें इलायची की पहाड़ियाँ या फिर कार्डिमम पहाड़ियाँ कहा जाता है। तो ये आप याद रखिएगा, ये केरल राज्य में स्थित है इलायची पहाड़ी या फिर कार्डिमम पहाड़ी। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, गारो खासी और जैंतिया पहाड़ियाँ भारत के किस राज्य में स्थित है? तो गारो खासी और जैंतिया पहाड़ियाँ जो हैं ये भारत के मेघालय राज्य में स्थित है, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। मेघालय का पठार जो है प्रायद्वीपीय पठार का ही भाग है, यहाँ गारो खासी और जैंतिया पहाड़ियाँ हैं, तो ये आप याद रखिए मेघालय में स्थित हैं गारो खासी और जैंतिया पहाड़ियाँ। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20 जो है, दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर कौन सा है? तो दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये कौन सा है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा अनाईमुड़ी पर्वत शिखर। अनाईमुड़ी पर्वत शिखर जो है दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर है। केरल का गौरव और हिमालय के बाद भारत की सबसे ऊंची पर्वत की चोटी जो है अनाईमुड़ी है। अनाईमुड़ी जो है समुद्र तल से जो है छब्बीस सौ पंचानवे मीटर की ऊंचाई पर है। यह पश्चिमी घाट की सबसे ऊंची चोटी है, तो ये आप याद रखिए। दक्षिण भारत का सर्वोच्च पर्वत शिखर जो है ये अनाईमुड़ी पर्वत शिखर है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21 जो है, छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो छोटा नागपुर पठार की सबसे ऊंची पर्वत चोटी जो है ये कौन सी है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा पारसनाथ जो पर्वत चोटी है ये सबसे ऊंची है छोटा नागपुर पठार की। अगर बात की जाए छोटा नागपुर पठार पूर्वी भारत में स्थित एक पठार है, झारखंड राज्य का जो अधिकतर हिस्सा है एवं पश्चिम बंगाल, बिहार और छत्तीसगढ़ के कुछ जो भाग है इस पठार में आते हैं। इसके पूर्व में जो है सिंधु गंगा का मैदान और दक्षिण में जो है महानदी है। पारसनाथ पहाड़ी जो है छोटा नागपुर पठार का सबसे ऊंचा स्थान है, तो इसको आप याद रखिएगा। छोटा नागपुर पठार का सबसे ऊंचा जो पर्वत चोटी है ये पारसनाथ जो है, ये पारसनाथ है, ये आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 22, धूपगढ़ चोटी स्थित है। तो धूपगढ़ चोटी जो है ये कहाँ स्थित है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा सतपुड़ा रेंज में। तो सतपुड़ा रेंज में जो है धूपगढ़ चोटी स्थित है। धूपगढ़ पर्वत जो है महादेव पहाड़ियाँ या फिर सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला में स्थित का और पूरे मध्य प्रदेश का उच्चतम बिंदु है। यह पचमढ़ी होशंगाबाद जिला मध्य प्रदेश में स्थित है और इसकी जो ऊंचाई है तेरह सौ बावन मीटर है या फिर चार हज़ार चार सौ उनतीस फुट है। धूपगढ़ चोटी जो है सतपुड़ा रेंज में स्थित है, तो इसको आप याद रखिएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड जो है, अरावली पर्वत श्रेणियाँ किस राज्य में स्थित हैं? तो अरावली पर्वत श्रेणियाँ जो हैं ये भारत के राजस्थान में स्थित हैं, तो इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अरावली भारत का पश्चिमी भाग राजस्थान में स्थित एक पर्वतमाला है जिसे जो है राजस्थान में आड़ावाला पर्वत के नाम से भी जाना जाता है। भारत की भौगोलिक संरचना में अरावली जो है प्राचीनतम पर्वत श्रेणी है। यह गोंडवाना लैंड का अस्तित्व है। यह संसार की सबसे प्राचीन पर्वत श्रृंखला है जो राजस्थान को उत्तर से जो है दक्षिण दो भागों में बांटती है। अरावली का सर्वोच्च पर्वत जो शिखर है ये सिरोही जिले में गुरु शिखर है जो माउंट आबू सिरोही में है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच कौन सी पहाड़ियाँ स्थित हैं? तो नर्मदा और ताप्ती नदियों के बीच जो हैं ये सतपुड़ा पहाड़ियाँ स्थित हैं। सतपुड़ा भारत के मध्य भाग में स्थित एक पर्वतमाला है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी नर्मदा और ताप्ती की दरार घाटियों के बीच राजपीपला पहाड़ी, महादेव पहाड़ी एवं मैकाल श्रेणी के रूप में पश्चिम से पूरब की ओर जो है विस्तृत हैं। सतपुड़ा की सर्वोच्च चोटी जो है धूपगढ़ महादेव पहाड़ी पर है। इसके पूर्व में जो है मैकाल की पहाड़ी स्थित है जिसकी सर्वोच्च चोटी जो है ये अमरकंटक है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह की सबसे ऊंची चोटी जो है ये सैडल पीक है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सैडल पर्वत भारत के अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में सबसे ऊंचा पहाड़ है। यह उत्तर में अंडमान द्वीप पर स्थित है।
और सैडल पीक राष्ट्रीय उद्यान द्वारा घिरा हुआ है। यह पर्वत दिगलीपुर से 10 किलोमीटर दक्षिण में खड़ा है। अंडमान द्वीप समूह की एकमात्र नदी कल्पोंग नदी इसकी ढलानों से आरंभ होती है। तो अंडमान और निकोबार द्वीप का सबसे जो ऊंची चोटी है ये सैडल पीक है, तो इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26 जो है, शेबरॉय पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? तो शेबराय पहाड़ियाँ जो हैं ये कहाँ स्थित हैं? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये तमिलनाडु राज्य में स्थित हैं। शेबरॉय पहाड़ियाँ जो हैं जिसका तमिल में नाम जो है शेवरायन पहाड़ियाँ हैं, भारत के तमिलनाडु राज्य के तमिलनाडु राज्य में सेलम नगर के समीप स्थित एक पहाड़ समूह है। यह पूर्वी घाट का भाग है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27 जो है, पीर पंजाल श्रेणी कहाँ स्थित हैं? तो पीर पंजाल श्रेणी जो है ये जम्मू कश्मीर केंद्र शासित प्रदेश में स्थित हैं। पीर पंजाल पर्वतमाला हिमालय की एक पर्वतमाला है जो भारत के हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर जो कि एक केंद्र शासित प्रदेश है, यहाँ पे जो है केंद्र शासित प्रदेश कर लीजिए, और पाक अधिकृत कश्मीर में जो है चलती हैं। हिमालय में धौलाधार और पीर पंजाल श्रृंखलाओं की ओर जो है ऊंचाई बढ़ने लगती है और पीर पंजाल निचले हिमालय की सर्वोच्च श्रृंखला है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 28 जो है, भारत की निम्न में से कौन सी पर्वत श्रेणी केवल एक ही राज्य में फैली है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये हो जाएगा अजंता। तो अजंता जो पहाड़ी है ये भारत के केवल एक ही राज्य में स्थित है। तो अजंता श्रेणी जो है ये उत्तर मध्य महाराष्ट्र पश्चिमी भारत में स्थित है। यह जो श्रेणी है ताप्ती नदी के पश्चिम से पूरब की ओर फैली है। इसमें जो है इसमें स्थित गुफाएं गुप्तकालीन भित्ति चित्रकारी के लिए विश्व प्रसिद्ध हैं। चट्टानों को काटकर बनाए गए जो है बौद्ध गुफा मंदिर व मठ अजंता गांव के समीप स्थित है। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29 जो है, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली भारतीय महिला कौन थी? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा ये है बछेंद्री पाल। तो इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, बछेंद्री पाल, जिनका जन्म जो है 24 मई उन्नीस सौ चौवन को हुआ था। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं। सन उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने जो है माउंट एवरेस्ट पर फतेह किया था। ये एवरेस्ट की ऊंचाई जो है, एवरेस्ट की ऊंचाई को छूने वाली दुनिया की पांचवी महिला पर्वतारोही बन गई हैं बछेंद्री पाल। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, हिमालय की सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट की कितनी ऊंचाई है? तो माउंट एवरेस्ट की जो ऊंचाई है 850 मीटर है। 8850 मीटर जो है ये हिमालय के सर्वोच्च पर्वत शिखर माउंट एवरेस्ट की है। माउंट एवरेस्ट की जो नई ऊंचाई है ये 8848 पॉइंट जो है छियासी मीटर है। लेकिन यहाँ पे जो ऑप्शन में दिया है ये पहली है, मतलब जो जो अभी नई बनी है 2020 में जो ऊंचाई अभी जो है नेपाल और चीन ने जो है मिलकर जो है इसकी जो ऊंचाई नापी है या नहीं नापी है इससे फ़र्क नहीं पड़ता है। इन लोगों ने जो है बताया है कि जो माउंट एवरेस्ट है इसकी जो नई ऊंचाई 2020 में इन्होंने नापी होगी, तो ये बता रहे हैं 8848 पॉइंट जो है छियासी मीटर इसकी नई ऊंचाई है। लेकिन जो पहले से चला आ रहा है ये 8850 मीटर, लेकिन इन लोगों ने जो है नेपाल और चीन ने जो है इसकी नई ऊंचाई ये बताई है। तो आप लोग डिसाइड कर लीजिए, आप लोगों को ये याद करनी है या फिर ये याद करनी है, तो आप दोनों याद रखिए। हमारे हिसाब से आपको जो ऑप्शन में मिल जाता है आप उसको सही कर दीजिएगा। इसमें जो है आपको याद रखना है ये नेपाल और नेपाल के विदेश मंत्री और जो है चीन के विदेश मंत्रियों ने जो है संयुक्त रूप से इसका ऐलान किया है कि माउंट एवरेस्ट की जो नई ऊंचाई है ये आठ हज़ार आठ सौ आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस पॉइंट जो है छियासी मीटर है और जो पहले से है ये 8850 मीटर है। तो आप लोग दोनों को याद रखिए। आप अगर आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन बनता है, आपको जो ऑप्शन में दिया हो आप उसको सही कर लीजिए। दोनों कभी-कभी आपको साथ-साथ नहीं मिलेंगे, तो ये आप याद रखें। Thank you friends. आपको अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। आप अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए हैं, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।